मुझे पेवल अपना चास्टेर्या घ्रोल करना है मुझे अपनी पूरी बोरड़ु पे फैट बिल्कुल भी नहीं चाहिए क्योंकि मुझे जो ड्रिंख हम पीते हैं वो चास्टेर्या तो ग्रोल करते हैं साथ beside you अप लगों कि काई सथ ब्रिंक दूंगी के लिए फ्सक снवावारी नहीं लेगाए लिए लिए तो मैं स्रफ अपनी हल्थ के लिए यह पी रही थी लेकिन जब मैंने एक महीन लगाता इसको पिया तो मैंने मैंने फारी हो गया बहुत साइलडकियों का इस्षू होता है ना कि पूरी बोड़ी पे फैट नहीं चाहिए इस चेस्ट एरिया पर तो यह चेस्ट पर ही आपके फैट लेकर आएगा देखे चास्ट जब आप पहांद लगा कर देखें कि हड़ी तो है नहीं सिर्फ फैट है ना फैटी टिशू ह होते हैं तो फैट की जरूरत होती है आपकी इस चेस्ट एरिया को तो जितना उसके आप थोड़ा सा फैट लेना शुरू कर दें अगर आप बहुजा रपत लें तो पूरी बोड़ी पर फैट आएगा हलका फुलका और चेस्ट पर भी फैट आना शुरू हो जाएगा तो फ इसके अंदर हर एक वाइटमीन मिनरल होता है और जो मेन हर्मौन होता है तो आपके चैस्ट एरिया को निरधारित करता है थो भरा स्पर भर के इसकें अंदर है कि जुँरूरी होता है क्ट अपके वो पर के आपकी बौरी में लगे तो यह यह बहुत अच्छा इंगरीड honest ह मिल जाएगा आपको इसे हर रोज बिना पीना है यह नहीं कि सुपह खाली पेट पिना या फिर दो फैर में पिना जब भी आपको टाइम मिले आप इसका जूस निकालिए और आप इसको पीजिएगा बिना किसी मैडिशन के बिना कोई रुपया खर्च किया मतलब लाखों हज जारु रुपय खर्च कर देते हैं लोग कुछ नहीं करना है सिरफ यह जूस आपको लगातार एक महीना पीना है ना केवल आप अपने चैस्टेरों को ग्रो होता हुता हुआ देख पाएंगे बल्कि आप पूरी बोड़ी को हैल्दी बनता हुआ देख पाएंगे अपनी स् पीजें भी सामिल करके पी सकते हैं मेरा फैवरेट है जांचा फरका हुआ है मेरी चैस्ट ग्रो हुई है तो आपकी चैस्ट भी जुरूर ग्रो होगी लेकिन लगातार जब आप कोई चीज करते हैं वह तभी रजल्ट देती है अगर बीच में छोड़ छोड़ के कोई काम क करते हैं तो आपकी महनत का रजल्ट आपको नहीं मिलेगा को महनत लगातार करनी पड़ती है अब आपका जो सैकिंड डिंक है उसके बारे में भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूं देखिए मैंने सैकिंड डिंक जो है वो लगातार नहीं पिया है पूरी मांदारी के जरू कर देता है अगर अपके एस्टरोजन लेवल को भी ठीक करता है मतलब कि सही लेवल में आता है तो आपको क्या करना है में लेना है और इसको रात ब़र के लिए पानी के अंदर भी गो देंगे और सुबह उठके जो आपका पानी बनेगा आप उस पानी को पीलेंगे ये जो drink है ये आपको खाली पेट पीना है, जो beetroot वाला था वो दिन में आप कभी भी पी सकते हैं, उसके साथ कोई भी नियम निर्धारित नहीं है, लेकिन जो ये मेथी दाना है ये आपको खाली पेट ही पीना पड़ेगा, तब जाके ये आपको result देगा, ओके? इसे भी लगातार एक महिना जरूर पी के देखीगा मेरा पूरा विश्वास है अगर आप लगातार महनत करते हैं और जो स्पेसली बीट रूट है जिसको मैं पूरे एक्सप्रियंस के साथ बोल रही हूं कि उसने मुझे रजल्ट दिया है तो आपको भी रजल्ट देगा तो इस डिं करना चाहते हैं तो definitely कर सकते हैं जब भी आपको रजल्ट मिल जाता है तो आप इन सभी ड्रिंक्स को छोड़ भी सकते हैं कोई प्रोब्लम निया दो तिन महीने चोड़ दीजिए और फिर दो तिन महीने फिर से आप इनको continue कर सकते हैं आसा करूंगी कि आज आप लोगों के आप इसको जुरू ट्राइ करेंगे मैं मिल्टी नेक्स वीजियो में तब तक लिए वात्रा पानी प्यें खुश रहें कर से रखें बाई